हेलो दोस्तों, आप भी एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करते हो और क्या दोस्तों आपका एंड्रॉयड फ़ोन काफ़ी ज़्यादा हैंग होता है, फ़ोन जो है वो गर्म होता है, आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन के हीटिंग इशू से दोस्तों परेशान हो एंड दोस्तों आपका एंड्रॉयड फ़ोन काफ़ी ज़्यादा हैंग होता है, आप किसी भी एप्लीकेशन को दोस्तों ओपन करते हो तो, तो सही से दोस्तों आपका फ़ोन काम नहीं करता, वर्क नहीं कर पाता सही से। तो दोस्तों आज मैं आपके एंड्रॉयड फ़ोन को सही से अपडेट करने का तरीका बताने वाला हूँ। अगर दोस्तों आपने एंड्रॉयड फ़ोन को इस तरीके से अपडेट करोगे तो आपका एंड्रॉयड फ़ोन दोस्तों ना ही हीट होगा और ना ही दोस्तों हैंग होगा। तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि अपने एंड्रॉयड फ़ोन को कैसे सही तरीके से अपडेट किया जाता है। तो वीडियो को दोस्तों शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले हेलो दोस्तों, मेरा नाम है संदीप, आप देख रहे हो Knowledge GuruJi. तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको अपने एंड्रॉयड फ़ोन को अपडेट करने के लिए सबसे पहले सेटिंग्स में चले जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद दोस्तों बहुत सारे एंड्रॉयड यूज़र क्या गलती करते हैं कि उनके फ़ोन में दोस्तों Software Update आता है लेकिन वो इग्नोर कर देते हैं, सॉफ्टवेयर को अपडेट नहीं करते हैं। लेकिन दोस्तों सॉफ्टवेयर को हमेशा अपडेट करना चाहिए। जब भी दोस्तों आपके फ़ोन में अपडेट आता है तो उसको दोस्तों वो रीड करके ज़रूर से अपडेट कर लिया करिए। मान लीजिए दोस्तों आपका तबीयत ख़राब है तो आप दोस्तों डॉक्टर के पास जाते हो दवा लेने, तब जाके ठीक हो जाते हो। उसी तरह दोस्तों एंड्रॉयड फ़ोन है, एंड्रॉयड फ़ोन को दोस्तों सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ती है। अगर दोस्तों आपका फ़ोन हैंग हो रहा है, गर्म हो रहा है, तो इसी Software Update से ही दोस्तों आप ये सब इशू को फिक्स कर सकते हो। तो सबसे पहले दोस्तों आपको अबाउट डिवाइस में चले जाना है। अबाउट डिवाइस में जाने के बाद यहाँ पे जो ऑक्सीजन ओ एस लिखा हुआ है इस पर दोस्तों आपको क्लिक करना है। बहुत सारे एंड्रॉयड फ़ोन में दोस्तों अलग तरीके से आते हैं। तो दोस्तों आपको Software Update में कुल मिलाकर चले जाना है। जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे डाउनलोड एंड इंस्टॉल का एक ऑप्शन दिखेगा। तो सिंपली से दोस्तों आपको डाउनलोड एंड इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है एंड दोस्तों कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पे आप देखोगे कि आपका जो Software Update है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो दोस्तों जब तक Software Update होता है तब तक आपको अपने फ़ोन में कोई भी प्रोसेस नहीं करना है और ना ही दोस्तों बैक करना है। चुपचाप दोस्तों इसको सिंपली से अपडेट होने दिया करिए, क्योंकि दोस्तों अगर आप कुछ भी इसमें छेड़छाड़ करोगे तो सही तरीके से आपका फ़ोन जो है वो अपडेट नहीं हो पाएगा। फिर दोस्तों बाद में आपके एंड्रॉयड फ़ोन में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आते रहेंगे। इसके लिए जब तक पूरा अपडेट नहीं हो जाता तब तक आप कोई भी प्रोसेस मत करिएगा अपने एंड्रॉयड फ़ोन में। तो मेरा दोस्तों यहाँ पे हंड्रेड परसेंट डाउनलोड जो है वो कंप्लीट हो गया है। कंप्लीट होने के बाद दोस्तों यहाँ पे फाइल जो है एक्सट्रैक्ट हो रहा है। तो जब तक दोस्तों एक्सट्रैक्ट हो रहा है तब तक मैं वीडियो को पॉज कर देता हूँ, क्योंकि दोस्तों एक्सट्रैक्ट होने में काफ़ी टाइम लगता है। तो जब तक दोस्तों यहाँ पे हंड्रेड परसेंट हो जाता है तब तक मैं वीडियो को पॉज कर देता हूँ। तो दोस्तों Software Update जो है वो एक्सट्रैक्ट होने ही वाला है, कुछ ही समय में दोस्तों यहाँ पे हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। तो दोस्तों फाइल जो है वो हंड्रेड परसेंट एक्सट्रैक्ट हो गया। अब दोस्तों वेरीफाई हो रहा है, तो कुछ ही देर में दोस्तों वेरीफाई हो जाता है। वेरीफाई होने में दोस्तों ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, लेकिन फिर भी दोस्तों आपको वेरीफाई होने तक वेट करना है। एंड दोस्तों आपको बैक नहीं करना है। एक बात दोस्तों और ध्यान दीजिएगा कि आप जब भी अपने फ़ोन के सॉफ्टवेयर को दोस्तों अपडेट करोगे तो आपके फ़ोन की जो बैटरी है वो दोस्तों हमेशा फुल चार्ज रखिएगा। फिफ्टी परसेंट तो दोस्तों नीचे बैटरी रहेगा तो आप दोस्तों अपने फ़ोन को अपडेट मत करिएगा, क्योंकि दोस्तों आपके फ़ोन की बैटरी अगर लो हो जाएगी तो सॉफ्टवेयर पूरी तरीके से अपडेट नहीं होगा एंड दोस्तों फिर बाद में आपके फ़ोन में बहुत सारे प्रॉब्लम आ सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आप जब बैटरी आपका फुल रहेगा तभी आप अपने फ़ोन को अपडेट करिएगा। तो वेरीफाई भी दोस्तों हंड्रेड परसेंट हो गया है। वेरीफाई होने के बाद अब यहाँ पे दोस्तों इंस्टॉल now का एक ऑप्शन आपको शो करेगा। तो सिंपली से दोस्तों आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको अपने एंड्रॉयड फ़ोन के नेट को दोस्तों बंद कर देना है। बंद करने के बाद अब यहाँ पे जो इंस्टॉल now है इस पर दोस्तों आपको क्लिक कर देना है। हमेशा दोस्तों याद रखिएगा, जब भी आप अपने फ़ोन के सॉफ्टवेयर को अपडेट करोगे, इंस्टॉल पे क्लिक करोगे तो हमेशा अपने फ़ोन के इंटरनेट को बंद करके दोस्तों करिएगा। तो अब यहाँ पे दोस्तों आपका फ़ोन जो है वो स्विच ऑफ हो जाएगा, बंद हो जाएगा। फिर से आपका फ़ोन जो है ऑन हो जाएगा ऑटोमेटिकली। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो फ़ोन जो है ऑटोमेटिकली ऑन हो गया है। तो जब तक दोस्तों फ़ोन ऑन होता है तब तक हम वेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों फ़ोन जो है ऑन हो गया है। फिर आप अपने फ़ोन का लॉक डाल के, पासवर्ड डाल के दोस्तों अपने फ़ोन को ऑन कर लेना है और फिर से दोस्तों आपको अपने एंड्रॉयड फ़ोन का इंटरनेट जो है वो ऑन कर लेना है। इंटरनेट ऑन करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे देखोगे एक प्रोसेसिंग और चलेगा, तो इसको दोस्तों छोड़ देना, आपको इससे कोई मतलब नहीं है। तो दोस्तों आपका एंड्रॉयड फ़ोन जो है वो पूरी तरीके से अपडेट हो गया है। चेक करने के लिए दोस्तों आपको फिर से सेटिंग्स में चले जाना है। सेटिंग्स में दोस्तों जाने के बाद आपको फिर से अपने अबाउट डिवाइस या फिर अबाउट फ़ोन में जाना है और दोस्तों जहाँ पे सॉफ्टवेयर अपडेट लिखा रहेगा उस पर आपको क्लिक करना है। और फिर दोस्तों आप यहाँ पे देखोगे आपको लिखा हुआ दिख जाएगा वर्जन अप टू डेट। इसका मतलब दोस्तों मेरा फ़ोन जो है वो पूरी तरीके से हंड्रेड परसेंट दोस्तों अपडेट हो गया है। एंड दोस्तों आपको एक मैसेज भी शो कर देगा। यहाँ पे दोस्तों देख लीजिए न्यू वर्जन इंस्टॉल्ड, मतलब कि दोस्तों न्यू वर्जन जो है वो मेरे एंड्रॉयड फ़ोन में इंस्टॉल्ड हो गया है। तो इसी तरीके से दोस्तों आपको अपने एंड्रॉयड फ़ोन को अपडेट कर लेना है। दोस्तों पाँच से दस मिनट लगते हैं अपने एंड्रॉयड फ़ोन को अपडेट करने में। तो अपडेट करते टाइम दोस्तों आपको बैटरी का ध्यान देना है कि बैटरी जो है वो फुल रहे। एंड दोस्तों आपको कोई भी बीच में प्रोसेस नहीं करना है, सिर्फ दोस्तों अपने एंड्रॉयड फ़ोन को अपडेट करना है। तो यही था दोस्तों वीडियो। तो I hope दोस्तों आपको ये मेरा वीडियो पसंद आएगा। वीडियो दोस्तों पसंद आए तो वीडियो को जरूर एक लाइक कर दीजिएगा। एंड दोस्तों चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद दोस्तों।